सोनिया गांधी ने मोदी सरकार पर तीखा हमला बोला है। उन्होंने आरोप लगाया कि देश में नफरत फैलाने वाली ताकतें सक्रिय हैं और इन पर सत्ता का हाथ है। राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार के अवसर पर सोनिया ने यह हमला बोला।
वंशवाद की ये विकृति Congress के साथ दूसरे महामिलावटी दलों में भी फैली हुई है।
अलगाव, नफरत, कट्टरता, राजनीति को बढ़ावा देने वाली शक्तियां सक्रिय होती हैं।
2024 के चुनाव से पहले विपक्ष और सरकार आमने सामने है। टकराव जबरदस्त है, दोनों ओर से बयानबाजी काफी तेज है। विकासवाद और वंशवाद जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर प्रधानमंत्री मोदी विपक्ष पर वार कर रहे हैं, तो विपक्ष देश में माहौल बिगाड़ने का इल्जाम केंद्र सरकार पर लगाकर सियासी महासंग्राम को तेज कर रहा है। अभी एक दिन पहले ही लद्दाख पहुंचे राहुल गांधी ने चीन को लेकर मोदी सरकार पर सच्चाई छुपाने का आरोप लगाया और रविवार को ही सोनिया गांधी ने भी बगैर नाम लिए सरकार को टारगेट किया। उन्होंने देश के हालात का हवाला दिया, आरोप लगाया कि इन दिनों नफरत और कट्टरता की सियासत हो रही है। मौका राजीव सद्भावना पुरस्कार देने का था, लेकिन इसमें सोनिया ने विरोधियों की ताकत बढ़ाने और सरकार को घेरने की गुंजाइश निकाल ली।
ऐसे समय में ये और अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है जब अलगाव, नफरत, कट्टरता, पक्षपात की राजनीति को बढ़ावा देने वाली शक्तियां अधिक सक्रिय होती हैं, उन्हें सत्ता का समर्थन प्राप्त होता है।
कार्यक्रम में मौजूद रहे Congress अध्यक्ष खड़गे ने भी सरकार को घेरा।
आपको अब मालूम है कि कितने बिल कैसे पास होते, कब होते, कहाँ होते, किसको मालूम नहीं। इन बिल्स पर दोनों हाउस में पूरी चर्चा हुई, सर्वसम्मति बनाते थे। आज की तरह वो ऑर्डिनेंस और मनी बिल के रास्ते नहीं ढूंढते थे।
सोनिया और खड़गे के सवालों को लेकर बीजेपी ने पलटवार किया। बीजेपी ने सोनिया को याद दिलाया कि राजीव गांधी के 5 साल के कार्यकाल के दौरान देश ने क्या क्या झेला था।
उसी समय पूरा कश्मीर आतंकवाद से त्रस्त हो गया था, तमिलनाडु हिंसा की ज्वाला में झुलस गया था, दिल्ली में 5000 सिखों की का नरसंहार हुआ और उसके बाद एक बयान आया था कि बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। और उसके अलावा उत्तर प्रदेश में हाशिमपुरा और मलियाना जैसा कांड हुआ था। और उसी समय में पहली बार शाहबानो के मामले में शरिया को सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर कर दिया गया था।
जैसे जैसे लोकसभा चुनाव करीब आ रहा है, वैसे वैसे बयानबाजी तेज होती जा रही है। सवाल सियासत की बिसात पर बढ़त बनाने का है और कोई इसमें चूकना नहीं चाहता। राहुल गौतम, aaj tak।